एक इंग्लिश ओफिजर चो डिस्टिंग जगा पर सवर कर रहा था वहाँ की लोकल लैंग्वेज सिखने के लिए उसे एक लड़की दी जाती है जो उसके साथ इंटिमेट होगी और उसे लैंग्वेज सिखाएगी प्रॉल्म दब आई जब उसे उससे प्यार हो गया अगर आपको वीडियो चलागता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रूर कर दीजेगा अब बिना किसी दरीके एक्स्प्लेशन स्टार्ट करते है हमारी स्टोरी स्टार्ट होती 1936 में उस वक्त इंगलंड बार बहुत सारे देशों पर राज था अगर किसी को भी कवर् पर रिमोट सी कंट्री में भीज दिया जाता था यहां पर वो सर्व करते थे जो वह वापस आते तब उन्हें जॉब दे दी चाती है ऐसा है हमारा में क्यारेक्टर जिसको राम है जॉन इस सर्व करने के लिए सेवाग नाम की कंट्री में आया यह कंट्री उतनी डेवलब नहीं थी यहां के बहुत सारे लोगों को उसकी लैंग्वेज भिनिया दि जॉन जब पहुचा तो जिसे उसकी लैंग्वेज आती है उसे वेलकम करने के लिए आया हुआ था जॉन को फिर हो उसके ऑफिछर के पास लेकर आता है जॉन के ऑफिछर का नाम है हेंडरी और हें उसे पुछता है कि तुम्हारे पास इतने सारे ओप्शन थे तुम यही क्यों आए जॉन ने कहा कि मेरे फादर ने यही सर्व किया था इन लोगों को एजुकेशन देना चाहते थे अपने फादर की विजन वो खुद कंप्लीट करना चाहता है हेंड्री उसे कहता है कि सक्सेस हो नहीं पाएगा यहां के लोग बहुत ही अलग है इनने एजुकेशन देकर कोई भी फाइदा नहीं क्या लोकल लोगों के ट्राइब के हेड से मिलने के लिए फिर उसे लेकर गया हेंड्री जॉन से कहता है कि जो भी कहेंगे यह तुम्हें सब कुछ करना पड़ेगा वहा उनने उसे देखा और उसे बहुत अच्छी लगी थी उन्होंने बहुत सारा ड्रिंक किया उसके बास सलीमा अपने फ्रेंज के साथ नाच रही थी सब लोग फिर रिक्वेस्ट करते जॉन भी उन्हें कुछ पफॉर्म करकर दिखा है वह बोरिंग सी पोएम सुनाता है जो को पसंद ने आए फिर उसे पिक अप करने के लिए जो आदमी आया था उसे के साथ उसने डांस किया सब लोग इस पर बहुत असे उस आदमी का नाम में बदंस आया है अगली सुपा जॉन ने जो भी किया इसे वह बहुत ही इंबरस था आज हेंडरी अपने साथ सलीमा को ल और यही best way है language सीखने का क्योंकि बहुत सारी century से चलता आ रहा है जॉन को यह सब बहुत ही गलत लगता है वो सलीमा को जानता नहीं वो यह सब नहीं कर सकता हेंडरी ने कहा हम सलीमा को force नहीं करें उसने भी तुमें चुना है हेंडरी अब जॉन को force करने लग गया था तो ज इनकी एरिया के border में कुछ Chinese लोग घुसकर आये थे और इनकी उनके साथ fight हुई है लोकल लोगों ने Chinese लोग को तो मार डाला पर अब border थे कि उन Chinese लोग के सर तोड़ कर लिया आए जाये जौन एक काम बिलंसाय को देता है और बिलंसाय ने monkey के head लाये थे जौन ने पहचान भ इनकी मेरे nephew थे तुमने साथ intimate हो सकता है जौन सलीमा के साथ intimate नहीं होता एक यह को लग रहा था कि यह जौन को इस पर गुस्सा आ जाता के साथ इंटिमेट नहीं हो सकता उसे सौरी कहता है और फिर से लाइंग में सिगना ट्राय करना चाहता है सलीमा भी मान की नेक सिन में देखते हैं यह जौन कुछ काम के लिए हेंरी के घर पर आया हुआ था यही पर उसके वाइफ एजी से मिलता है एजी उसे पूछती है तु उसने उसे accept कर लिया था रात में जौन और सलीमा एक ही रूम में अलग अलग बेड़ पर सोए सलीमा जौन से पुछती है कि आगर तुम किसी और के साथ इंटिमेट नहीं होते तो जब तुम्हारी शादी होगी तो तुम्हें कोई भी experience नहीं होगा जौन मजाग में गहता ह कि मैं जरा classes कर लूँगा जौन उसे बुछता है कि तुमने मुझे choose क्यों किया सलीमा गहती है पाकिस सब लोगों से तुम बहुत अलग हो अगली दिन फिर से लोकल लोगों से मिलने के लिए जौन गया हुआ था वो अभी उसके कोई भी बात मान नहीं रहे वो कुछ बच् करना चाहता था सारे लोग इसके लिए बहुत ही excited हो गये यह दोनों पानी में गये थोड़े टाइम बात बैलनसाय उपर आ गया और जौन अभी भी पानी के नीचे ही था वो लासली बाहर आया तो गेम जीच चुका था पर उसके पास oxygen cylinder है यहां के लोगों को oxygen cylinder के बारे मे जौन के फादर जब वो छोटा था तो यही उसे सुनाया करते थे सलीमा कहती है कि मेरे फादर भी यही मुझे सुनाते थे वो जब 4 साल की थी तभी उनकी date हो गई थी यही language सिखते सिखते है उसे हाथ, neck, इन सारे body organs के बारे में सिखा रही थी एक दूसरे को touch करने लग गय है और फिर intimate हो जाते है इसके बाद यह बार-बार intimate होने लग के एक रात intimate होने के बाद सलीमा यहां से जा रही थी जौन कहता है मेरे बेट पर ही सो जाओ सलीमा उसे कहती है कि हमारी tradition है दो लोग 5 रात तक एक साथ उठें तो उन दोनों की engagement हो जाती है तो मेरे साथ engagement नहीं अगली रात हेंडरी ने जौन को अपनी घर बर बुलाया था हेंडरी के बेटी अपना education कंप्लीट करकर इंगलंड से वापस आई थी यह सब एक साथ dinner कर रहे थे हैंडरी के बेटी का नाम है सीसिल सीसिल इंगलंड में यही के local लोकों पर research कर रही थी वो बातों-बातों मे हैं या कोई भी feelings develop होकी हेंडरी को लगता है कि इस तरीके से कोई भी feelings develop होना गलत होगा क्योंकि यह सिर्फ एक tradition है जौन कहता है कि उन दोनों में feelings develop हो सकती है जैसे उसे सलीमा के लिए हो रही थी हेंडरी को बात बहुत ही गलत लगती है जौन घर पर आया और सलीमा को गले लगा लेता बagger दिन जौन और सेली सीलेक साथ थे सिसिल को सारे लोगों के बारे में और Pure जानना था रिसर्च कर रही थिए तो इस रिसर्च के लिए जौन उसे सारी लगा दिखा रहा था वो सब लोगों की फोटो भी ले रही थी वो सलीमा के सामने आई वो उसकी फोटो ले सलीमा को अच्छा नहीं लगता वो जॉन से कहती है कि इसे मना करो पर जॉन कुछ भी बोल नहीं पाया अचानक से रिवर के पास फ्लोट होते हुए कुछ लोग आये एक डेंजरस बिमारी की वज़े से उनकी डेथ हो गई थी यह एक्चुल और तुम उसके साथ खुश रहोगे तुम दोनों को शादी कर लेनी चाहिए जॉन को बहुत ही अजीब लगा वो कुछ रिस्पॉंस दे नहीं रहा था तो आज़ी कहती है यह जल्दी से इसके लिए हा कहे दो वनना तुम्हारे हाद से हो चली जाएगी जॉन ने रात में स सलीमा उस पर बहुत ही गुश्सा थी उससे कहती है तुम भी बाकियों की तरह ही हो जॉन उसे पूछता है क्या मेरे साथ कुछ अलग नहीं था क्या हमारी रिलेशन्शिप कुछ भी अलग नहीं सलीमा कहती कि नहीं मैं सिर्फ तुमारे साथ इंटिमेट होती हूं जॉन समझ नहीं पाता कि इस सब के पीछे का रिसन क्या है तब एक आदमी ने उस पर हमला कर दिया बिलोंसाय ने उसे देख लिया था तो जॉन को बचा लेता है ये दोनों फिर उस आदमी का पीछा करते हैं उन्होंने देखा कि बहुत सारे लोग वहाँ पर सिल्वर की माइनिं कर रहे थे उन्होंने आदिवासी लोगों को राइस दिया अगर सब लोग मर जाएंगे तो उनकी माइनिंग के बारे में किसी को भी पता नहीं चलेगा यही राइस सलीमा ने भी खाया था पर यह स्लो पोईजन है तो उसे गुज भी नहीं होगा पर जो लोग हमेशा से इस सब कुछ सच बता देना चाहिए जो उन लोगों ने किया वो बहुत ही गलत था इस वज़े से जॉन भी उन्हें मारने के ओर्डर दे देता है जॉन ने रेलाइस किया कि सलीमा भी मार थी तो उसके लिए बहुत ही वरीट था वो उसके बिना जी नहीं सकता उसे इस सब बात कहे देता है उसने उसे मैरेज के लिए प्रपोस किया सलीमा कहती है हमें कोई भी अलाउड नहीं करेगा यह बहुत ही हार्ट होगा जॉन गहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है लोग हमें समझ लेंगे जॉन ने सलीमा के बारे में जब हैंड़ी से बात कि तो हैंड़ी उस पर बहुत ही गुस्सा हो गया था वो गयता है ऐसा कुछ भी अलाउड नहीं यह हमारी गवर्मेंट को डिस्रिस्पेक्ट होगी जॉन सलीमा को जाने नहीं दे सकता इसा बात एजी ने सुने एजी ने उसे कहा कि सलीमा तुमारी पास थे अब तुम आगे बढ़ो हेंड़ी उस इसी के पैललल में सलीमा को भी ब्लैकमेल किया जाता है अगर उसने जॉन को जाने नहीं दिया तो बोलंसाय को लोग मार डालेंगे बोलंसाय के फादर सलीमा को रिक्वेस्ट करते हैं सलीमा मानती नहीं तो उसे केज में डाल दिया गया था जॉन भागते भागते उसके पा तो कहती है कि अब मैं इसे कभी भी नहीं मिलोंगी सलीमा ने भी जॉन को जाने के लिए कहा इसके बाद हम देखते है कि डारेकली एक साल बीच चुका था जॉन की सिसिल के साथ शादी हो चुकी है इनकी वेडिंग नाइट पर सिसिल जॉन से भूशती है या तुम्हारी कोई स्लिपिंग ब्यूटी थी जॉन उसे सच कहता है पर सिसिल को इससे कुछ भी फरक नहीं पड़ता जॉन ने उसे खुद प्रपोस किया था अब एक साल हो चुका था तो जॉन ने वेज़े डिसाइड किया क्यों उसी जगा पर जाएगा वहाँ अने बर इन्हें वेलकम किया जाता है अब वहाँ के सारे बच्चों को जॉन पढ़ाने वाला था सब लोग जॉन को वेलकम करते हैं रात में इन्हें मूवी दिखाय जाती है पर इन सब लोगों में जॉन सिप सलीमा को ढून रहा था ये बात सिसिल ने नोटिस किये वो जॉन के साथ रात में जॉन उसे अशूर करता है कि उसके साथ खुश है अगली दिन जॉन अपने ओल्ड घर को देखने के लिए गया वहाँ पर एक और ओफिसर है उसकी और कोई स्लिपिंग डिशनरी इस ओफिसर का नाम था नेविल जॉन ने नोटिस किया कि नेविल ने अपने स्लिपिंग डिश कर रही थी उसे लगता है कि सिसिल और जॉन के बीच में उनकी रिलेशनशिप उतनी अच्छी नहीं यह सब बात कर रही थी तब ही जॉन ने यह सब सुन लिया वह अंदर आकर सिसिल को किस कर लेता है उसने एजजी को जाने के लिए कहा एक दिन जॉन जब रिवर के बास थ सलीमा का बेटा वाइट है इसका मतलब है वो उसका ही बेटा है उसे बहुत ही शौक लगा अब वो सलीमा से मिलना चाहता था अपने शेफ से बात करता है क्या हमारी मीटिंग अरेंज करवाओ शेफ ने अल्रेड़ी सलीमा से बात की थी वह सलीमा जॉन से कुछ भी बात नह में मार डालेंगे जौन कहता कि प्लीज मुझे थोड़े टाइम मिलने दो वो अपने बेटे से मिला उसके फादर उसे जो लोरी सुनाते थे यही लोरी अपने बेटे को उसने सुनाई अगली दिन अपने बेटे के लिए वो एक टॉय बना रहा था इस बात को लेकर उसने सब को समझ में आ गया जी कहती है मेरे हस्बंड हेंडरी की पे एक स्लीबिंग डिशनरी थी मैं डरती थी कि उसके पास फिर से वापस चला जाएगा इसी वज़े से उसके साथ ही मैं 30 साल रही यही चीज में मेरी बेटी के साथ नहीं होने दूंगी उसे सलीमा के साथ कुछ साथ उसे मारने के लिए उसके घर पर पहुश गया जौन की निन खुल गई थी तो बच जाता है अब यह इंसिडेंट बहुत ही सीरियस है हेंडरी कहता है अब हमें बोलान साय को मारना पड़ेगा सलीमा तुम्हारी पास थी तुम्हें उसे जाने देना चाहिए था जौन क अपनी वाइफ की वज़े से सलीमा को कभे भी अपना नहीं पाया अब नेकसिन में बोलान साय को पकड़ कर ले आ जाता है हेंडरी के कहने पर हेंडरी के फोस में जौन को बोलान साय को हैंक करने वाले थे पर बोलान साय नहीं एक बार जौन की जान बचाई थी रात में जा एक date decide की हेंडरी जॉन पर इस बात से बहुत गुस्सा था जॉन को सबक सिखाने के लिए एजी सलीमा को नेवी लेके पास जाने के लिए के लिए एज उसकी sleeping dictionary उसे blackmail कर रही थी कि अगर सलीमा ने ऐसा नहीं किया तो उसे जेल में डाल देगी अब आज रात ये दोनों भागने वाले थे पर इससे पहले ही शाम में सिसिल जॉन से बात करती है कहती कि मैं pregnant हो वो आज बहुत ही खुश थी और जॉन बहुत ही ज़ादा confused हो कि अब उसे क्या करना चाहिए रात में जब सलीमा और नेवील अकेले थे तो नेवील सलीमा को जबरदस्ती करने लग गया सलीमा ने नेवील को बहुत मारा फाइनली वहाँ के शेव की मदद से वो नेवील को मार डालती है अगर वो ऐसा नहीं करती तो नेवील उसे बहुत मारता और कभी भी जाने नहीं देता इसी के पैललल में जॉन अब एक लेटर लिख रहा था सिसिल की वज़े से वो उसके साथ नहीं चाह सकता पर यह सब बात सिसिल को पता चल गई यह लिटर वो पड़ती है उसे वो बात करती है उसने कहा कि मेरी मदर डरती थी इसी वज़े से वो हमेशा मेरे फादर के साथ रही वो दोनों कभी भी पूरी तरीके से खुश नहीं रह पाए मैं देख सकती हूँ कि मैं तुमारी फर्स चोइस नहीं तुम मुझे अभी भी उतनी प्रायोरिटी नहीं देते सलीमा हमेशा के लिए तुमारी फर्स लव है तुम्हें उसके पास ही जाना चाहिए मैं किसी ऐसे आदमी के साथ नहीं रहना चाहती है जो पूरी तरीके से मुझे प्यार नहीं करता सिजिल होफ फूल थी कि उसे भी और कोई मिल जाएका वो जौन को जाने देती है घर पर जो भी सब चल रहा था इस वज़े से ओ लेट हो गया सलीमा को लगा कि आज रात भी जौन नहीं आया वो बहुत ही हार ब्रोकन हो गई जौन उनकी जगा पर लेट पोचता है पर सलीमा को ढून नहीं बाता जौन का शेफ फ्रेंड जौन के लिए सलीमा पर नज़र रहा था वो कहता है सलीमा अभी भी यही है सलीमा ने निविल को मार दिया तो उसके मर्डर के लिए हेंडरी सलीमा को ढून रहा था वो उसे ढून तो लेता है पर जाते जाते अपनी गन उसने सलीमा को दे दी वो उसकी बेटी है और कभी भी उसके लिए बुरा नहीं चाहता सलीमा भी उसे गले लगा लेती है उसे हमेशा से पता था कि हेंडरी उसके फादर है हेंडरी जब घर पर आये तो एजी उस पर बहुत ही गुसा थी कहती है कि तुम कुछ भी करने नहीं वाले हेंडरी कहता है मैं मेरी बेटीयों के लिए हमेशा सही बात चाहता हूँ वो इस सारी बात को दबा देगा यहां में पता चलता है कि नेविल अभी भी जिन्दा है वो सिर्फ इंजोर हो गया था अब एजी बहुत ही गुसा थी तो उसने जाकर नेविल को और डर दी जाओ और सलीमा और जॉन को मार डालो जाओ ने हर जगा पर सलीमा को ढूंडा पर फाइनली उसे ढूंडी लेता है यह दोनों एक दूसरे को मिलकर बहुत ही खुश थे तब ही नेविल उनके पास आ गया उसके पास गंद थी उसने जाओन को हतकड़या पहना दी वो सलीमा के साथ जबरदस्ती करने लग गया तब ही अचानक से कुछ आदिवासी लोग वहावर पहुश गये यह वही लोग हैं जिनको मरने से जॉन ने बचाया था उन्होंने नेविल को मार कर इन दोनों को बचा लिया सलीमा जॉन से कहती है अगर तुम मेरे साथ रहे तो तुम कभी भी वापस नहीं जापाओगे तुम्हें यही इन जंगलों में रहना पड़ेगा जौन कहता है मैं मेरी फैमिली के साथ हूँ मुझे किसी भी चीज़ की जरूरत नहीं यह तीनों एक साथ बहुत ही खुश थे अगर आपको एकस्प्लेंशन अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक कर दीज़ेगा वे बहुत सारी मुविज लेकर राध रहते हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीज़े और बेल नुटिवेशन आइकोन दावने मत भूलिएगा हम फिर से में लेंगे और एक निमुई के साथ दबते के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखे